नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका D11 teams YouTube channel में। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Royal Challengers Bangalore versus Delhi Capitals women's के बीच होने वाले वुमेन प्रीमियर लीग 2024 के मैच नंबर सात की ड्रीम इलेवन टीम और ड्रीम इलेवन प्रिडिक्शन के बारे में। देखो भाइयों, ये वाला मैच खेला जाएगा एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु के ग्राउंड के ऊपर। उनतीस फरवरी को शाम को सात बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। देखो यार, टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत जरूरी है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, लिंक पे क्लिक करके बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर लो। और साथ ही देखो दोस्तों, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा। तो भाइयों, वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं चिन्नास्वामी स्टेडियम की पिच रिपोर्ट आपको क्या देखने को मिल सकती है। देखो यार, इस ग्राउंड के ऊपर अब तक जितने भी मैच खेले गए ना, उन मैचों में से ज्यादातर जो मैच है वो जीते हैं सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करने वाली टीम ने। तो एक चीज तो क्लियर है, जो टीम टॉस जीतेगी वो बॉलिंग करने वाली है और जो टीम पहले बॉलिंग करेगी उसको थोड़ा एडवांटेज रहने वाला है और सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम के जीतने के चांस थोड़े से बढ़ सकते हैं। दूसरी चीज, यहाँ पे जो वुमेन प्रीमियर लीग के जो मैच है ना, वो ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच एक ही ग्राउंड के ऊपर खेले जा रहे हैं। तो ऐसे में यहाँ की पिच आपको थोड़ी स्लोअर साइड देखने को मिल सकती है, यानी स्पिनर का अच्छा खासा डोमिनेशन भी आपको देखने को मिल सकता है। बाकी देखो दोस्तों, टॉस होने के बाद हमें पता चलेगा कि कौन से नंबर वाली पिच के ऊपर मैच खेला जाएगा, तो वो तो मैं आपको टेलीग्राम पे ही बता पाऊंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर लो। अब देखो दोस्तों, last year women premier league 2023 के अंदर बेंगलोर और दिल्ली वुमेन के बीच दो मैच खेले गए थे। दोनों के दोनों मैच यहाँ पे दिल्ली वुमेन की टीम जीत गई थी। अगर उन दोनों मैचों के रिकॉर्ड की बात करें तो पहले मैच के अंदर दिल्ली वुमेन की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 223 रन बनाए थे दो विकेट पे, और बेंगलोर की टीम एक रन बना पाई आठ विकेट पे, और 60 रनों से मैच दिल्ली कैपिटल्स वुमेन्स की टीम जीत गई थी। और उस मैच की आपको कुछ ऐसी फर्स्ट रैंक की टीम देखने को मिली थी जिसने 1.5 करोड़ रुपए विन किए थे। अगर उस मैच में हम बात करें दिल्ली की तरफ से तो मैग लेनिंग ने बेहतर रन बनाए, शेफाली वर्मा ने चौरासी रन बनाए, मैरीजेने कैप ने उनतालीस रन बनाए, अलाइस कैप्सी को दो विकेट मिले, तारा नॉरिस को पांच विकेट मिले और शिखा पांडे ने एक विकेट लिया। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में दिल्ली की तरफ से Meg Lanning, Alice Capsey, Shafali Verma, Marizanne Kapp, Tara Norris और शिखा पांडे देखने को मिली थी। हालांकि तारा नॉरिस इस साल इनके स्क्वाड में नहीं खेल रही है, तो तारा नॉरिस की जगह आप अरुंधति रेड्डी यहाँ पे मान के चल सकते हो।
उसके बाद अगर हम बात करें बेंगलोर की तरफ से तो स्मृति मंधाना ने 35 रन बनाए, अलीसे पेरी ने 31 रन बनाए, हैदर नाइट ने 34 रन बनाए, दो विकेट लिए, ऋचा घोष को दो विकेट मिला और मेगन शूट को एक विकेट मिला। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में बेंगलोर की तरफ से ऋचा घोष, हैदर नाइट, स्मृति मंधाना, अलीसे पेरी और मेगन शूट देखने को मिल रही है। हालांकि इनकी तरफ से भी इस साल यहाँ पे हैदर नाइट नहीं खेल रही, तो हैदर नाइट की जगह सोफी मोनेल्यू या मोलिन्यूक्स आप बोल सकते हो उस प्लेयर को जो आपको ऑलराउंडर में दिखेगी। उसके अलावा मेगन शूट की जगह आप यहाँ पे किसको ले सकते हो, मेगन शूट की जगह आप रेणुका सिंह ठाकुर को ले सकते हो। और इंटरेस्टिंग चीज क्या, लास्ट ईयर जो पहला मैच था ना उसके अंदर कप्तान तारा नॉरिस बनी थी पांच विकेट के साथ और वाइस कप्तान बनी थी शेफाली वर्मा। हालांकि यहाँ पे मैं एक टीम के अंदर अरुंधति रेड्डी या शिखा पांडे में से किसी को कप्तान बनाने के आपको रिकमेंडेशन देने वाला हूं as per last year record. उसके बाद दूसरे मैच के अंदर क्या हुआ, दूसरे मैच के अंदर बेंगलोर वुमेन की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 150 रन बनाए चार विकेट पे, दिल्ली ने एक रन बना के छह विकेट से मैच जीत लिया। और आपको फर्स्ट रैंक की कुछ ऐसी टीम देखने को मिली थी जिसने 1.5 करोड़ रुपए विन किए थे। अगर हम बात करें वहां पे बेंगलोर की तरफ से तो अलीसे पेरी ने सड़सठ रन बनाए, ऋचा घोष ने सैंतीस रन बनाए, शोभना आशा को दो विकेट मिले, प्रीति बोस को एक विकेट मिला और मेगन शूट को एक विकेट मिला। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में बेंगलोर की तरफ से ऋचा घोष, Ellyse Perry, Shobhana Asha, Megan Schutt और प्रीति बोस देखने को मिले थे। मेगन शूट की जगह रेणुका सिंह ठाकुर आ गई, प्रीति बोस की जगह अगर आप चाहो तो सोफी मोलिन्यूक्स या जॉर्जिया वारम आप कंसिडर कर सकते हो। उसके बाद अगर हम दिल्ली की तरफ से बात करें तो अलाइस कैप्सी ने अड़तीस रन बनाए, जमाइमा रोड्रिग्यूज ने बत्तीस रन, मैरिजने कैप ने बत्तीस रन, जैस जोनासन ने बाईस रन बनाए, शिखा पांडे को तीन विकेट मिले और तारा नॉरिस को एक विकेट मिला। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में दिल्ली की तरफ से Jemimah Rodrigues, Marizanne Kapp, Alice Capsey, Jess Jonassen, Shikha Pandey और तारा नॉरिस देखने को मिली थी। मैंने आपको अभी बताया तारा नॉरिस की जगह अरुंधति रेड्डी और जैस जोनासन की जगह आप अनाबेल सदरलैंड मान के चल सकते हो। और यहाँ पे कप्तान बनी थी शिखा पांडे तीन विकेट के साथ और वाइस कप्तान बनी थी अलीसे पेरी सड़सठ रनों के साथ। देखो सिंपल सी बात है, last year head to head के अंदर दिल्ली के बॉलर का दबदबा देखने को मिला था बेंगलोर के खिलाफ। शिखा पांडे अब तक फ्लॉप होती हुई है, लेकिन लास्ट ईयर एक मैच के अंदर तीन विकेट लेके कप्तान बनी थी और एक मैच के अंदर एक विकेट लेके फैंटेसी की टीम में आई थी, तो ये डिफरेंशियल प्लेयर है। बाकी ये पहले मैच की ड्रीम टीम थी, ऑब्वियसली आपको कुछ चेंज तो करने पड़ेंगे इस टीम के अंदर, लेकिन आप देख सकते हो ये दूसरे मैच की ड्रीम टीम थी लास्ट ईयर, जिससे आप आइडिया लेके अपनी एक दो ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। अब देखो दोस्तों हम देख लेते हैं बेंगलोर वुमेन की आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों बेंगलोर वुमेन की तरफ से स्मृति मंधाना और सोफी डिवाइन ओपनर, तीन नंबर पे सबनीम मेघना यानी एस मेघना आपको बैटिंग करती हुई दिखेगी। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Ellyse Perry, Richa Ghosh, Sophie Molineux, Georgia Wareham और श्रेयंका पाटिल तक बैटिंग कर लेती है। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो बेंगलोर की तरफ से आशा शोभना एक बॉलर, रेणुका सिंह ठाकुर दूसरी बॉलर, श्रेयंका पाटिल तीसरी, जॉर्जिया वारहेम चौथी, सोफी मोलिन्यू पांचवी बॉलर, छठी बॉलिंग ऑप्शन सोफी डिवाइन और सातवीं बॉलिंग ऑप्शन आपको अलीसे पेरी की तरफ से देखने को मिलने वाली। इसी Playing XI के साथ इनकी टीम ने लास्ट के दोनों के दोनों मैच जीते हैं, तो मेरे को नहीं लगता कि इनकी टीम Playing XI में कोई चेंज करेगी।
उसके बाद अगर हम बात करें दिल्ली कैपिटल्स की तो देखो दिल्ली की तरफ से मैग लेनिंग और शेफाली वर्मा ओपनर, तीन नंबर पे अलाइस कैप्सी, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर की बैट्समैन। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Jemimah Rodrigues, Marizanne Kapp, Annabel Sutherland, Taniya Bhatia तक बैटिंग कर लेती है। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो अरुंधति रेड्डी एक बॉलर, शिखा पांडे दूसरी बॉलर, राधा यादव तीसरी बॉलर, मीनू मानी चौथी बॉलर, पांचवी बॉलर अनाबेल सदरलैंड और छठी बॉलर आपको मेरिजने कैप देखने को मिलने वाली है। एक बात बता दूं, लास्ट मैच में अलाइस कैप्सी ने बॉलिंग नहीं की थी, लेकिन इस मैच में स्मृति मंधाना के सामने अलाइस कैप्सी या मीनू मानी में से कोई एक पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकता है, चीज़ ध्यान रखिएगा। बाकी लास्ट वाला मैच दिल्ली की टीम इसी Playing XI के साथ जीती थी, तो दिल्ली की टीम भी इसी Playing XI के साथ इस मैच में जाने के चांसेस लग रहे। अब देखो दोस्तों बेंगलोर वुमेन के हम रिकॉर्ड देख लेते हैं। स्मृति मंधाना लेफ्टी बैट्समैन है, लास्ट मैच में तिरालीस रन बनाए थे, उससे पहले तेरह रन। दिल्ली के खिलाफ दो मैचों में तिरालीस रन, इक्कीस पॉइंट पाँच की एवरेज है। लास्ट ईयर का रिकॉर्ड है ये। अच्छी प्लेयर है, टीम के अंदर रखा जा सकता है, बस right arm off break spinner से थोड़ा खतरा रह सकता है, यानी अलाइस कैप्सी हो सकता है इसके सामने पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए आपको दिखने को मिल सकती है। उसके बाद हमारे पास है Sophie Devine, righty batsman, right arm medium pacer है। लास्ट ईयर दिल्ली के खिलाफ दो मैचों में पैंतीस रन थे, सत्रह पॉइंट पाँच के एवरेज से। इस साल अब तक दोनों मैच में फ्लॉप रही है, लेकिन लास्ट मैच के अंदर इस प्लेयर ने पूरे चार ओवर की बॉलिंग की थी और ओपनिंग करने आती है, तो इंपॉर्टेंट है और रिस्क लो तो कैप्टनसी भी दे सकते हो। उसके बाद हमारे पास बेंगलोर की तरफ से एस मेघना तीन नंबर बैटिंग करने आती है। लास्ट मैच में छत्तीस रन, उससे पहले तिरपन रन। लास्ट के दोनों मैचों के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस है, आप एक डिसेंट प्लेयर मान के चल सकते हो। उसके बाद हमारे पास है Ellyse Perry, righty batsman, right arm medium pacer, चार नंबर बैटिंग करने आती है। पहले मैच के अंदर आठ रन जीरो विकेट, दूसरे मैच के अंदर तेईस run zero wicket. Last year दो मैच खेले थे दिल्ली के खिलाफ, अठानवे रन बनाए थे, एक मैच में वाइस कप्तान भी बनी थी फैंटेसी के अंदर। इस प्लेयर को मैं मेरी टीम में भी रखने वाला हूँ, मैं मेरी टीम का वाइस कप्तान या कप्तान भी बना सकता हूँ। उसके बाद हमारे पास है ऋचा घोष। देखो यार सामने वाली टीम के अंदर जो विकेट कीपर बैट्समैन है ना दिल्ली के अंदर, वो है तानिया भाटिया, वो कोई खास परफॉर्मेंस नहीं कर रही, तो ऐसे में ऋचा घोष एक मस्ट पिक प्लेयर है, ज़्यादा रिकॉर्ड देखने की आपको जरूरत नहीं है। उसके बाद हमारे पास है सोफी मोलिन्यू, लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट लिए थे, पहले मैच में एक विकेट लिए थे। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, डेथ में बॉलिंग करने आती है, ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट है, इसको टीम में रखना पड़ेगा। उसके साथ साथ जॉर्जिया वार है, मैं ना वो लेग ब्रेक स्पिनर है, दोनों मैचों में एक एक विकेट निकाल के फैंटेसी की टीम में जगह बनाई है, इसको भी टीम में रखना पड़ेगा। उसके बाद हमारे पास है श्रेयंका पाटिल, लास्ट के दोनों मैचों में अब तक कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाई है, रिस्क लो तो आपकी मर्जी है ग्रैंड लीग के अंदर। उसके बाद हमारे पास है आशा शोभना, लास्ट मैच में जीरो विकेट, पहले मैच में पांच विकेट, इस प्लेयर के ऊपर आप ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो लेना चाहो तो। उसके बाद केट क्रॉस अगर खेलेगी तो टीम में रख लूंगा, और अगर बेंगलोर की टीम पहले बॉलिंग करे, बेंगलोर अगर पहले बॉलिंग करे फिर रेणुका सिंह ठाकुर को टीम में रखा जा सकता है, only and if only Bangalore पहले बॉलिंग करे। लास्ट मैच में दो विकेट थे, पहले मैच में जीरो विकेट था।
ये आपको बेंगलोर वुमेन के प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब अगर हम बात करें यहाँ पे दिल्ली की, तो ये मैं Playing XI मान के चला हूँ जो मैंने आपको ऑलरेडी पीछे बता दी थी। अब दिल्ली की तरफ से बात करें तो मैग लेनिंग राइटी बैट्समैन है। लास्ट ईयर बेंगलोर के खिलाफ दो मैचों में सतासी रन थे, तिरालीस पॉइंट पाँच के एवरेज से। इस साल अब तक दो मैच खेले वुमेन प्रीमियर लीग में, एक मैच में इक्यावन और एक मैच में इकतीस रन। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, टीम के अंदर रखा जा सकता है। उसके बाद हमारे पास है सफाली वर्मा, राइटी बैट्समैन है। लास्ट ईयर दो मैचों में चौरासी रन थे, बयालीस की एवरेज बेंगलोर के खिलाफ। इस साल पहले मैच में एक रन बनाया था, दूसरे मैच में चौंसठ रन बनाए थे। अगर दिल्ली पहले बैटिंग करे तो इसको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, अगर दिल्ली सेकंड इनिंग में बैटिंग करे तो इसको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि आप मैक्सिमम टीमों में इस प्लेयर को मौका दो। उसके बाद हमारे पास है Alice Capsey, righty batsman, off break bowler है। पहले मैच के अंदर पिछहत्तर रन दो विकेट थे, लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई थी। इस प्लेयर को मैं मेरी मैक्सिमम टीमों में रखने वाला हूं। उसके बाद हमारे पास है जमाइमा रोड्रिग्यूज, राइटी बैट्समैन है। पहले मैच में बयालीस रन थे, दूसरे मैच में चार रन थे। देखो सिंपल सी बात है, दिल्ली पहले बैटिंग करे तो इस प्लेयर के ऊपर फोकस किया जा सकता है, अगर दिल्ली सेकंड बैटिंग करे तो ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हो। उसके बाद हमारे पास है Marizanne Kapp, righty batsman, right arm medium pacer है। लास्ट मैच में तीन विकेट थे, पहले मैच में सोलह रन एक विकेट। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, टीम में रख सकते हो और कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के भी दावेदार है। और दिल्ली का जो लास्ट मैच था ना, उस मैच के अंदर मैरिजने कैप अपनी कैप्टन थी, आपको याद हो तो। उसके बाद हमारे पास है जेस जोनासन, अगर जोनासन खेलेगी तो मैं टीम के अंदर रख लूंगा। उसके बाद हमारे पास है अनाबेल सदरलैंड। देखो यार, इस प्लेयर ने अब तक उस लेवल का परफॉर्मेंस नहीं दिया, लेकिन मेरे को काफ़ी उम्मीदें हैं इस प्लेयर को से, तो इस प्लेयर को मैं मेरी मैक्सिमम टीमों में ट्राई करने की कोशिश करूंगा। और अगर आप अल्ट्रा प्रो रिस्क लेते हो ना तो एक आधी टीम में सीवीसी भी बना सकते हो। उसके बाद हमारे पास है तान्या भाटिया, कोई लेने का मतलब ही नहीं बनता। उसके बाद हमारे पास है अरुंधति रेड्डी और उसके बाद हमारे पास है शिखा पांडे। देखो दोस्तों, यहाँ पे अरुंधति रेड्डी और शिखा पांडे है ना, ये दोनों प्लेयर ऐसी है जो इस मैच में मेरी ट्रम्प रह सकती है। इनमें से कोई एक मेरे को ऐसा लगता है दो या तीन विकेट निकाल सकती है अगर दिल्ली की टीम पहले बॉलिंग करे तो। अगर दिल्ली की टीम पहले बॉलिंग करे तो इन दोनों में से कोई एक प्लेयर दो तीन विकेट निकाल के लेके जा सकती है। तो आपको रोटेट करना है और दिल्ली पहले बॉलिंग करे तो शिखा पांडे को तो आपको याद से ट्राई करना ही करना। उसके बाद हमारे पास है Radha Yadav, left arm orthodox spinner, last match में चार विकेट थी, पहले मैच में कोई विकेट नहीं था। डिपेंड करेगा कितनी ओवर की बॉलिंग इसको मिलती है, उस हिसाब से ये प्लेयर परफॉर्मेंस दे सकती है। तो ये आपको दिल्ली के ऑलमोस्ट सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब मैं आपको टीम बता देता हूँ, ये है मेरी सेफ टीम। फाइनल जो मेरी भी टीम होगी ना, कोई भी चेंज होगा टीम के अंदर वो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर पाऊंगा। यहाँ पे मैंने विकेट कीपर में लिया रिचा घोष को, बैटिंग में लिया मैग लेनिंग और स्मृति मंधाना को, ऑलराउंडर में लिया Ellyse Perry, Sophie Devine, Marizanne Kapp, Alice Capsey, Annabel Sutherland और सोफी मोलिन्यू को, और बॉलिंग में लिया शिखा पांडे और जॉर्जिया वारहम को। मैंने कप्तान अलीसे पेरी को बनाया और वाइस कप्तान बनाया मैरिजने कैप को।
ये है मेरी एक सेफ़ टीम जो मैंने आपको बताई है। अब मैं आपको मेरी एक मेगा ग्रैंड लीग की टीम दिखा देता हूँ। देखो यार, एक तो ये ग्रैंड लीग की टीम है तो थोड़ी सी रिस्की टीम है, ये चीज़ आप मान के चलिएगा। दूसरी चीज़, इस टीम के अंदर मैंने ये रिस्क लिया है कि दिल्ली की टीम पहले बैटिंग करे, उस केस के अंदर आप ये टीम अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे मैंने विकेट कीपर में ऋचा घोष को लिया है, बैटिंग में Meg Lanning, Shafali Verma, Jemimah Rodrigues को लिया है, ऑलराउंडर में अलीसे पेरी, मैरीजने कैप और सोफी मोलिन्यू को लिया है, और बॉलिंग में शिखा पांडे, जॉर्जिया वारम, राधा यादव और अरुंधति रेड्डी को लिया। मैंने कप्तान अरुंधति रेड्डी को बनाया, वाइस कप्तान मैंने अलीसे पेरी को बनाया। ये हंड्रेड परसेंट रिस्की टीम है, हो सकता है इसकी आपकी इन्वेस्टमेंट भी वापस ना आए, ये सेफ टीम है। बाकी फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी। ये मेरी तरफ से प्रेडिक्शन थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। धन्यवाद।